नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजेंद्र लोधा और आज हम आए हैं हम अपने फॉर्म ऑर्गेनिक अनुसंधान केंद्र में मैंग्रोव टूरिज्म सेंटर दोराना पर। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ कि ठंडी के समय हम अपनी मछलियों का रख रखाव किस प्रकार करें और हम अपने पॉन्ड का management cold during cold season कैसे रखें और ऐसी दस महत्वपूर्ण बातें मैं आपको आज बताने वाला हूँ जो ठंडी के समय में कोल्ड सीजन में आपके लिए रामबाण सिद्ध होगी। और अगर आप इन दस महत्वपूर्ण बातों का पालन करते हैं तो आप देखिएगा कि आपके ठंडी के समय आपकी मछलियाँ ग्रोथ भी लेंगी और कोई डिसीज आउटब्रेक होने के चांसेस लगभग ना के बराबर हो जाएंगे और बीमारियां भी नहीं फैलेगी, इन्फेक्शन भी नहीं आएगा। तो दोस्तों आइए आज तो बने रहिए वीडियो के एंड तक और सब कुछ आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। दोस्तों अभी हमारे नॉर्थ इंडिया में नवंबर एंड और दिसंबर चालू हो गया है और नवंबर और दिसंबर में हमारे यहाँ ठंड पड़ना स्टार्ट हो जाती है ड्यूरिंग कोल्ड सीजन में। दोस्तों हमने इस नवंबर एंड में और दिसंबर के फर्स्ट वीक में अपने अपनी सीड बैंक में सीड स्टॉक कर लिया। दोस्तों दोस्तों हमने दो lakh seeds fry size stock किया हुआ है और हम इसको लगभग हंड्रेड डेज में विद इन हंड्रेड डेज इसको हम फिंगर लिंग साइज में कन्वर्ट करेंगे और लगभग मार्च के आसपास हम लोग इसको अपने ग्रो आउट पॉन्ड में डाल देंगे। ग्रो आउट पॉन्ड में जितना हमें नीड होगा उतना हम इस फिंगर लिंग साइज सीड्स का उपयोग कर लेंगे और जो रिमेनिंग रहेगा, बचा रहेगा, हम नियर बाय फार्मर्स को या आसपास के फार्मर्स को सेल कर देंगे। तो ये हमारी फीड से सीड से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थी। दोस्तों जिस भी भाई को हमसे सीड परचेस करना हो, finger fingerling size seed purchase करना हो, वो हमसे कांटेक्ट कर सकता है। दोस्तों जो भी हमारे तालाब का ऑर्गेनिक लोड होता है उसे डिकम्पोज होने के लिए ठंड के समय में ज़्यादा ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। हालांकि एक बात यह भी है कि ठंड के समय में हमारे पानी की ऑक्सीजन होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है, लेकिन इसके बावजूद भी हमें और ज़्यादा ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है। तो समय समय पे अपने तालाब का डिजोल्व ऑक्सीजन चेक करते रहे। अगर डिजोल्व ऑक्सीजन कम है तो उसमें कुछ समय के लिए एरिएटर चलाए और उसमें ऑक्सीजन की मात्रा मेंटेन रखे, जिससे कि हमारा हमारा ऑर्गेनिक लोड डिकम्पोज होता रहे। इस वीडियो की दूसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात मैं बताना चाहता हूं दोस्तों कि समय समय पर अपने तालाब का 10 से 20 परसेंट पानी चेंज करते रहें। दोस्तों पानी एक्सचेंज करें, चेंज नहीं। बहुत सारे फार्मर्स क्या करते हैं दोस्तों कि अपने तालाब का पहले पानी बहुत ज़्यादा ड्रेन आउट कर देते हैं, पहले पानी बाहर निकालते हैं, इसके बाद उसमें ऐड करते हैं। दोस्तों ऐसा ना करें, सेम टाइम पे पानी तालाब में ऐड करे एक सिरे से और दूसरे सिरे से निकाले, जिससे आपकी मछलियां स्ट्रेस में नहीं आएंगी। अदरवाइज क्या होता है दोस्तों, हमें पानी की आवश्यकता चेंज करने की इसलिए पड़ती है क्योंकि हमारे पैरामीटर्स डिस्टर्ब रहते हैं या हमारी मछलियां स्ट्रेस में रहती है। अब उदाहरण के लिए मैं बताता हूं कि अगर आपके तालाब में चार मीटर पानी है और अगर आप उस पानी को चेंज कर रहे हो तो मतलब मछलियाँ स्ट्रेस में इसलिए आप पानी चेंज कर रहे हो या कोई पैरामीटर डिस्टर्ब इसलिए चेंज कर रहे हो। अब आप बहुत सारे फार्मर्स क्या करते हैं कि उस चार मीटर में से उसमें पहले दो मीटर उस तालाब में से पानी निकाल देते हैं। पानी निकालने के बाद जब उसमें दो मीटर बचता है फिर पानी उसमें ऐड करना चालू करते हैं। दोस्तों ऐसा नहीं करना, क्योंकि ऑलरेडी उस पानी में मछलियाँ स्ट्रेस में है, दबाव में है और उसमें से आप दो दो मीटर पानी और कम कर रहे हैं तो मछलियों मछलियों को और ज़्यादा समस्या आएगी, और ज़्यादा स्ट्रेस में आ जाएगी। और अगर फिर इसके बाद आप ऐड करते हो, क्योंकि तालाब का वाटर लेवल तुरंत नहीं बढ़ जाता दोस्तों, उसमें समय लगता है, तो उसको पानी फिर वाटर लेवल बढ़ाने में समय लगेगा। इतने इतने समय में एक से दो घंटे मछलियाँ स्ट्रेस में रहेगी, तो ऐसा ना करे, एक सिरे से पानी ऐड करे दूसरे सिरे से निकाले, तो सेम वाटर एक्सचेंज प्रोसेस चलती रहनी चाहिए जिससे मछलियाँ स्ट्रेस में ना आए। दोस्तों तीसरी बात मैं बताना चाहता हूँ कि ठंड के समय में तालाब के पानी में थर्मल स्ट्रेटिफिकेशन बन जाता है, मतलब पानी का स्थिरीकरण हो जाता है। दोस्तों मैं इसको सीधे सरल भाषा में बताना चाहता हूँ कि जब ठंड के समय में हमारे तालाब के पानी में कुछ लेयर्स बन जाती है, तो दोस्तों जो सबसे ऊपर वाली लेयर होती है उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और जैसे जैसे हम पानी के नीचे गहराई में जाते हैं टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ता जाता है। जिसके बाद दोस्तों ऊपर की सतह का टेम्परेचर सबसे कम होता है और जैसे ही हम पानी में नीचे जाते हैं तो टेम्परेचर बढ़ता जाता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है दोस्तों कि जो हमारी ऊपर की ऊपरी सतह की मछलियाँ होती है वो नीचे चली जाती है, क्योंकि नीचे उन्हें ज़्यादा टेम्परेचर मिलता है और वो अपने आप को सहज महसूस करती है। तो उस केस में क्या होता है दोस्तों कि मछलियों के नीचे जाने से तालाब के नीचे वाली लेयर में हमारी ओवर क्राउडिंग हो जाती है और ओवर क्राउडिंग होने से वहाँ पे डिजीज आउटब्रेक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, जिससे मछलियों में इन्फेक्शन फैलने के चांस भी बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों थर्मल स्ट्रेटिफिकेशन से बचे, पानी के स्थिरीकरण से बचे और इन सब चीज़ों से बचने के लिए क्या करना है दोस्तों कि हमारे पूरे तालाब का पानी का टेम्परेचर कोशिश करें कि हम लगभग सेम रहे, ज़्यादा डिफरेंस ना रहे। इस चीज़ से बचने के लिए हमें क्या करना है दोस्तों कि मॉर्निंग और इवनिंग में दो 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 से तीन घंटे एरिएटर चलाना, जिससे तालाब का पानी मिक्स होता रहे और हमारे पूरे तालाब के पानी का टेम्परेचर मेंटेन रहे। तो बहुत सारे किसान क्या करते हैं कि वो समझते हैं कि ठंडी के समय पानी की ऑक्सीजन होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा रहती है और हम वाटर एरिएटर क्यों चलाएं। तो दोस्तों आपको ऐसा नहीं करना है, वाटर एरिएटर चलाना है जिससे कि हमारे पूरे तालाब का टेम्परेचर मेंटेन रहे और पूरे तालाब का टेम्परेचर इस प्रकार मेंटेन रहे कि ऊपरी सतह में और नीचे वाली सतह में ज़्यादा टेम्परेचर डिफरेंस ना रहे, जिससे ओवर क्राउडिंग नहीं होगी और डिजीज आउटब्रेक होने के खतरे लगभग ना के बराबर होंगे। दोस्तों, इसी वीडियो के कंटिन्यूटी में मैं एक वीडियो और लेके आऊँगा, जो आपको इस वीडियो के अपलोड होने के एक या दो दिन बाद मिल जाएगा। उस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि ठंड के समय में ऐसी कौन सी बीमारियाँ हैं जो हमारे फॉर्म पे सबसे ज़्यादा आती है या एक एक्वा कल्चर में सबसे ज़्यादा आती है या मछली पालन में ड्यूरिंग कोल्ड सीज़न में आने वाली महत्वपूर्ण बीमारियों के बारे में बताऊँगा और मैं समझाऊँगा कि वो ऐसी कौन सी बीमारियाँ हैं जो ठंड के समय हमें अपने तालाब में आती है और उन बीमारियों के लक्षण क्या है और अगर वो बीमारियाँ हो जाती है हमारी मछलियों को तो उन मछलियों का उपचार कैसे करें, उसके लिए कौन कौन सी आवश्यक दवाइयों का प्रबंधन हम अपने तालाब पे रखें और उन मछलियों को दें। दोस्तों, जब ठंडी होती है या कोल्ड सीज़न होता है तो हमारी मछलियाँ बहुत ज़्यादा लो मूवमेंट करती है और लो मूवमेंट करती है तो लो इंटेक करती है मतलब खाना कम खाती है और अगर खाना कम खाएगी तो हमारी मछलियाँ का इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है। अगर हमारी मछलियों का इम्यून सिस्टम वीक हो गया तो उसका फाइनल रिज़ल्ट दोस्तों मोर्टेलिटी में कन्वर्ट हो जाता है। तो दोस्तों कोशिश करें कि हमारी मछलियों मछलियों का इम्यून सिस्टम ठीक रहे, खाना भले ही कम खाए लेकिन वो हाई प्रोटीन वाला खाना दें, जिससे कि कम खाने पे भी उनका इम्यून सिस्टम सही रहे, उन्हें एनर्जी मिलती रहे और वो वीक ना हो। तो मछलियाँ स्मार्ट होती है, वो सारी एक्टिविटीज़ को ऑब्जर्व कर लेती है। कभी कभार क्या होता है दोस्तों कि हम अपने बहुत ज़्यादा बड़े तालाब में बार बार जब भी जब बार बार उसमें नेट चलाते हैं तो मछलियाँ स्ट्रेस में आ जाती है और जैसे ही मछलियाँ स्ट्रेस में आएँगी तो दोस्तों उन्हें बीमारियाँ लगेंगी, उनमें इन्फेक्शन आएगा और उनका इम्यून सिस्टम वीक हो जाएगा। वो खाना खाना कम कर देती है स्ट्रेस में आने के बाद। तो उस केस में क्या करना है दोस्तों, हमें अपने तालाब का पार्टीशन करना है कि हमें अपने तालाब अगर बड़ी साइज़ का अपनी वाटर बॉडी है तो तालाब के एक साइड में चाहे बेम्बू से हो या नेट से हो उसका पार्टीशन कर देना है, जिससे कि हम एक साइड अपने तालाब में नेट चलाते रहें, जाल चलाते रहें और दूसरे साइड की मछलियाँ डिस्टर्ब ना हो। तो उसका फ़ायदा क्या होगा कि दोस्तों कि जितने एरिया में हम नेट चला रहे हैं हमारी उसी एरिया की मछलियाँ स्ट्रेस में आएँगी और उसी मछलियों को डिस्टर्बेंस क्रिएट होगा, ना कि दूसरे साइड का। तो दोस्तों हमेशा ध्यान रखें कि अपने तालाब का अगर स्पेशली कैट फ़िश कर रहे हैं तो पार्टीशन करके रखें, जिससे कि अदर दूसरे साइड की मछलियाँ डिस्टर्ब ना हो। दोस्तों जब आपने देखा होगा कि जब भी हम कैट फ़िश का पालन करते हैं तो छोटी वाटर बॉडी को प्रेफर करते हैं, मतलब छोटे तालाब को ज़्यादा तवज्जो देते हैं और जब भी हम कार्प्स का या आईएमसी का पालन करते हैं तो हम बड़ी वाटर बॉडी को तवज्जो देते हैं। इसका कारण यही है कि बड़ी वाटर बॉडी की मछलियाँ जो है उन्हें ज़्यादा स्ट्रेस में नहीं आती है, उन्हें बड़ी वाटर बॉडी होती है, जबकि छोटी कैट फिशेस ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में आ जाती है बार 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 नेट चलाने से। तो इसलिए अपनी वाटर बॉडी में पार्टीशन बनाए जिससे कि एक जगह का हम हार्वेस्ट करते हैं तो दूसरी जगह की मछलियाँ डिस्टर्ब ना हो। दोस्तों स्पेशली कोल्ड सीजन में या ठंडी के सीजन में अपने तालाब में फॉल्स नेटिंग भी करते रहे। फॉल्स नेटिंग का मतलब होता है कि हम जो नेटिंग जो हम जाल जाल चलाते हैं उसमें दो चार ब्रिक्स नीचे बाँध दे और ब्रिक्स बांधने के बाद जाल को पूरे तालाब से नीचे बॉटम को टच करते हुए आगे खींचे। होता क्या है दोस्तों कि फॉल्स नेटिंग से जो हमारा ऑर्गेनिक लोड होता है, वो लोड होता, जो लोड होता है उसमें बहुत सारी गैसेस ट्रैप्ड रहती है। फॉल्स नेटिंग करने से वो ट्रैप्ड गैसें बाहर निकल जाती है, जिससे कि हमारे तालाब में वो ट्रैप्ड गैसेस बाहर निकलने से अमोनिया बनने का खतरा कम हो जाता है। और स्पेशली कोल्ड सीजन में तो दोस्तों हर 10 दिन में या 12 दिन में जरूर फॉल्स नेटिंग नेटिंग करें, जिससे कि ट्रैप्ड गैसें बाहर निकल जाएं। दोस्तों मैं एक और अगली महत्वपूर्ण बात बताना चाहता हूं कि जब भी आप अपने तालाब का पानी बदलें, चेंज करें, तो कोशिश करें कि ट्यूबवेल का पानी प्रेफर करें। अगर आपके पास ट्यूबवेल की सुविधा हो तो ट्यूबवेल के पानी से ही अपने तालाब में पानी ऐड करें। इसका कारण मैं बताता हूं दोस्तों कि ट्यूबवेल से निकलने वाला पानी छब्बीस, पच्चीस से 26 डिग्री सेल्सियस का होता है और अगर हम किसी कैनाल का या कुएं का पानी यूज करते हैं तो उसका टेम्परेचर उससे कम होता है। तो अगर हम ज़्यादा टेम्परेचर का पानी अपने वाटर बॉडी में, तालाब में ऐड करेंगे तो उसका फ़ायदा हमें ये मिलेगा कि हमारा वाटर बॉडी का टेम्परेचर जल्दी से इंक्रीज हो जाएगा। दोस्तों इन सारी सावधानियों के बावजूद भी अगर आपके तालाब में कोई मछली डेड हो जाती है, मर जाती है, तो उसको इंस्टेंट तालाब से बाहर निकालिए, उसको तुरंत अपने तालाब से बाहर निकाल कर कहीं दूर फेंक दे। दोस्तों क्या होता है कि ठंडी के समय में इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा जल्दी फैलता है, एक मछली से दूसरी जल्दी में जल्दी लग, एक मछली से दूसरी मछली में जल्दी फैलता है। तो इस बात का ध्यान रखें कि वो मछली उसमें तालाब में नहीं रहनी चाहिए, वो ऑर्गेनिक लोड में कन्वर्ट नहीं होनी चाहिए और अपने तालाब से जल्दी बाहर निकाल कर उसको फेंक दें। दोस्तों मछलियों को ठंड में जितना खाना लगता है उसका एक बटा चार ही भाग दे। उदाहरण के लिए मैं बता दूं कि अगर आपके मछली को खाना लगता है एक दिन में 20 केजी, तो मात्र 5 केजी खाना ही दे, लेकिन वो खाना दोस्तों हाई प्रोटीन वैल्यू होना चाहिए, उसमें प्रोटीन की मात्रा बहुत अच्छी होनी चाहिए। और अगर आप उसको उसमें विटामिन सी मिला दें तो उस पर सोने पे सुहागा हो जाएगा। दोस्तों विटामिन सी क्या करता है कि मछलियों की वाटर बॉडी को गर्म रखता है, मछलियां, मछलियों के शरीर को गर्म रखता है, जिससे फायदा ये रहेगा कि आपकी मछलियां कम खाना खाने पर भी गर्म रहेगी और उनके शरीर में अच्छी वैल्यू का प्रोटीन पहुंचेगा। तो दोस्तों क्योंकि इससे ओवरऑल कॉस्ट आपकी मेंटेन ही रहेगी, ज़्यादा नहीं आएगी, क्योंकि आप हाई प्रोटीन फीड दे रहे हैं लेकिन कम मात्रा में दे रहे हैं। पहले जो 20 केजी देते थे मात्र 5 केजी दे रहे हैं, तो इससे आपको जो कॉस्ट रहेगी वो लगभग बराबर ही रहेगी। इसलिए कोशिश करें कि अपने मछलियों को जो भी खाना दे वो हाई प्रोटीन वैल्यू होना चाहिए। दोस्तों यही 8 से 10 महत्वपूर्ण बातें थी जिसका आपको अपने तालाब मैनेजमेंट के दौरान ध्यान रखना है। अगर आप इन 8 से 10 टिप्स का अपने तालाब पे, अपने मैनेजमेंट में इन सब चीज़ों को 10 बातों को शामिल करते हैं तो मुझे आशा है कि आपको कम से कम समस्याओं का सामना करना पड़ेगा और अगर कर, करना पड़ेगा तो उतना नुकसान नहीं होगा जो होना चाहिए। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ और मैं आने वाले समय में आपको ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियाँ देता रहूँगा। और आने वाली अगली वीडियो को देखना ना भूले दोस्तों, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि ड्यूरिंग कोल्ड सीजन या ठंडी के समय में महत्वपूर्ण बीमारियाँ कौन सी है जो हमारे तालाब में आ सकती है और उनका उपचार कैसे करें, और अगर वो बीमारियाँ हमारे तालाब पर आ गई तो उनके लिए कौन कौन सी दवाइयों का उपयोग करें। तो दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए ऐसी इन्फॉर्मेटिव जानकारी के लिए।